सब्सक्राइब कीजिए Dot Pratispardha YouTube channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel dot Pratispardha में। इस वीडियो में आप phone pe का इस्तेमाल करना बहुत ही आसानी से सीख जाएंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आपको phone pe का इस्तेमाल करने के लिए कोई और वीडियो देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि जितना भी कुछ phone pe के बारे में है सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको phone pe इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही आप phone pe अपने मोबाइल phone pe इंस्टॉल करेंगे, इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, जैसे ही आप phone pe को इंस्टॉल करने के बाद उसे खोलेंगे, ओपन करेंगे, तो उसके बाद सबसे पहले आपको वहां पे रजिस्टर्ड now का ऑप्शन मिलेगा, आपको वहां पे रजिस्टर्ड करना पड़ेगा। जैसे ही आप वहां पे अपना वो मोबाइल नंबर डालेंगे जो आपका बैंक अकाउंट से लिंक है, तो उसके बाद उस मोबाइल नंबर पे जो है OTP आएगा और वो OTP जो है वहां पे ऑटो डिटेक्ट होके वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद वहां पर आपको एक पासवर्ड चूज करना पड़ेगा, 4 अंक का पासवर्ड होता है, वो आपको MPIN उसे कहते हैं, वो आपको वहां पे जनरेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको 4 अंक का जो है पासवर्ड अपना जो है वो क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड डाल के जैसे आप सबमिट करेंगे तो आपका जो है phone pe अकाउंट जो है वो ओपन हो जाएगा। तो उसके बाद आपको क्या करना है सारा डिटेल्स मैं आपको अपने मोबाइल phone pe लेके जाके दिखाऊंगा। तो मोबाइल phone pe मैं आपको सारा प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। लेकिन हाँ, phone pe का इस्तेमाल करने के लिए आपको 3-4 चीज़ों का जरूरत पड़ता है। तो वो क्या है, सबसे पहले तो आपका जो है एक बैंक में कोई किसी भी बैंक में आपका एक अकाउंट होना चाहिए और उस अकाउंट पे जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड आपने किया है वो मोबाइल नंबर जो है उस बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड होना चाहिए। उसके बाद तीसरा जो जरूरत पड़ता है वो होता है उस बैंक अकाउंट का जो है आपके पास एक ATM card या फिर जिसे डेबिट कार्ड करते हैं वो होना चाहिए। बस इतना ही चीज़ का जरूरत पड़ता है आपको phone pe का इस्तेमाल करने के लिए। ये सब चीज़ अगर आपके पास है तो उसके बाद आप phone pe का इस्तेमाल बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। क्योंकि मैं पहले से phone pe इस्तेमाल करता हूं तो इंस्टॉल करने तक तो आपको मैंने यहीं से बता दिया हूं कि आपको इंस्टॉल कैसे करना है, उसके बाद क्या क्या प्रोसेस करना है वो मैं आपको अपने मोबाइल phone pe दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
जब आप first time phone pe पे रजिस्टर्ड करेंगे अपना मोबाइल नंबर और उसके बाद आप phone pe को खोलेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। लेकिन आप जो यहाँ पर टॉप पे देख रहे हैं मेरा फ़ोटो आ रहा है, ये यहाँ पर आपको जो है फ़ोटो आपका जो है फर्स्ट टाइम सेट नहीं रहेगा, तो ये चीज़ आपका यहाँ पर नहीं रहेगा। और क्या चीज़ नहीं रहेगा, जैसे आप उस फोटो पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद जो है इस प्रकार का जो है इंटरफेस खुलता है। तो यहाँ पर अगर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपका KYC details, यहाँ पर देखिए मेरा यहाँ पे ग्रीन टिक लगा हुआ है, तो ये KYC आपका किया हुआ नहीं रहेगा। जो नहीं किया हुआ रहेगा वो मैं आपको बता देता हूँ पहले। उसके बाद आप यहाँ से बैक जाएंगे तो उसके बाद यहाँ पर देखिए एक my money करके एक ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका यहाँ पे देखिए पेमेंट मेथड में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा बैंक अकाउंट्स, यहाँ पे डेबिट कार्ड। तो बैंक अकाउंट पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका एक भी बैंक अकाउंट यहाँ पे फर्स्ट टाइम ऐड नहीं रहेगा, क्योंकि मैं यहाँ पे पहले से इसे यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने 3-3 बैंक अकाउंट यहाँ पे रजिस्टर्ड कर रखा है। उसके बाद यहाँ पे डेबिट कार्ड पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मेरा डेबिट कार्ड भी यहाँ पे रजिस्टर्ड है।
तो ये सब आपका फर्स्ट टाइम नहीं रहेगा, तो ये सब आपको ऐड करना पड़ेगा। तो ये सारा चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा कि कैसे कैसे आपको सारा चीज़ ऐड करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर क्या देखिए, सबसे पहले ऊपर यहाँ पर देखिए आपको क्या क्या मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मैं प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करके बता देता हूँ कि प्रोफाइल के यहाँ पे जो मेरा फोटो आपको दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप कैमरा वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कैमरा वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे अपना एक फ़ोटो लगा सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे अपना एडिट डिटेल्स पे क्लिक करके यहाँ पे अपना डिटेल्स डाल सकेंगे। उसके बाद यहाँ वेरीफाई ईमेल पे क्लिक करके आप यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस वगैरह वेरीफाई कर सकेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको एक QR code मिल जाता है। यहाँ पर देखिए माई QR code, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक QR code मिल जाएगा। आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट यहाँ से आप शेयर किसी को कर सकते हैं। इससे क्या होगा, जो भी दूसरा कोई व्यक्ति अगर phone pe यूज़ करता होगा या फिर कोई भी पेमेंट करने वाला कुछ भी अगर ऐप्स वो यूज़ करता होगा, जैसे गूगल पे भी पेमेंट करता है, तो वो क्या करेगा, आपका एक QR code को जो है वो स्कैन करेगा और जितना भी पैसा आपको भेजना रहेगा वो डायरेक्ट आपके अकाउंट पे जो है वो भेज देगा। तो ये QR code होता है। QR code का जो यूज़ होता है वो जनरली जो होता है वो दुकान सब में होता है। दुकान में QR code जो है वो डाउनलोड करके उसे प्रिंट निकाल के वो वहाँ पे चिपका देते हैं। इससे क्या होता है, कोई भी व्यक्ति अगर किसी के पास चेंज नहीं रहता तो वो QR code जो है स्कैन करके डायरेक्ट phone pe से उसे पेमेंट कर देते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको एक माई भीम UPI ID करके आपको दिख रहा होगा, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो फर्स्ट टाइम यहाँ पर जो है आपका जो मोबाइल नंबर जो आप रजिस्टर्ड करेंगे वही और @ करके आपको UPI ID मिल जाता है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे ऐड भी कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे add new Bhim UPI ID पे क्लिक करके आप अपने नाम का यहाँ पे UPI ID add कर सकते हैं। जिसे मैंने यहाँ पे देखिए श्रीराम 17@YBL यहाँ पे मैंने एक ऐड किया हुआ है। अगर आप चाहें तो डिफ़ॉल्ट जो है जो पहले आपका मोबाइल नंबर वाला है उसे ही ऐड कर रहने दे सकते हैं, या फिर आप इस पर क्लिक करके आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा, ये जो UPI ID है आपका श्रीराम 17@YBL, ये UPI ID आप अगर किसी को दे देंगे तो कोई भी व्यक्ति UPI ID के थ्रू भी आपको पेमेंट कर सकता है। आपको मोबाइल नंबर उसे देने का ज़रूरत नहीं है, आपको बैंक अकाउंट डिटेल्स आपको देने का ज़रूरत नहीं है, केवल ये आईडी आपको उसे दे देना है और वो व्यक्ति आपका अकाउंट पे जो है पैसा ट्रांसफ़र कर सकता है, या फिर आप भी किसी को UPI ID के थ्रू किसी को पैसा जो है वो भेज सकते हैं। तो ये यूज़ होता है UPI ID का। उसके बाद आपको यहाँ पे my address पे आप यहाँ पे अपना एड्रेस डाल सकते हैं। यहाँ पर आप अपना लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। बिल नोटिस, यहाँ पे नोटिफिकेशन में अगर आप कोई बिल पेमेंट करते हैं, एक बार अगर आप पेमेंट करते हैं, दूसरी बार अगर वो बिल आता है तो उसका नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ से आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने स्क्रीन लॉक लगाया हुआ है, अगर आप चाहें तो इसे डिसेबल भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ब्लॉक कॉन्टैक्ट, यहाँ पे आप किसी को अगर ब्लॉक भी कर सकते हैं, पेमेंट वगैरह अगर कोई नहीं दे रहा है या फिर नहीं कर रहा है तो उसे आप ब्लॉक भी कर सकते हैं। पॉलिसी में क्लिक करके आप पॉलिसी देख सकते हैं क्या क्या पॉलिसी है। और यहाँ पे KYC details में आप यहाँ पे अपना KYC add कर सकते हैं। KYC add नहीं करने से भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप phone pe का वॉलेट यूज़ करेंगे, वॉलेट जो होता है phone pe का होता है, उसमें क्या होता है कि आप अपने बैंक अकाउंट से इस वॉलेट में, phone pe का वॉलेट में कुछ पैसा एक ही बार में 10,000 तक जो है आप पैसा जो है इसमें ऐड कर सकते हैं, वो आप डाल लीजिए। उसके बाद जो है आप phone pe का वॉलेट से ही पैसा जो है आप किसी को भेज सकते हैं या फिर कुछ भी ट्रांजेक्शन आप उससे कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका बैंक अकाउंट से एक ही बार पैसा कटेगा और आप वॉलेट से जो है पेमेंट कर सकते हैं। तो अगर आपको वॉलेट यूज़ करना है तो उसके लिए आपको KYC यहाँ पे डिटेल्स आपको भरना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप पैन कार्ड अगर आपके पास है तो पैन कार्ड का डिटेल्स डाल के आप यहाँ पे अपना KYC जो है ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको लॉग आउट करने का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। आप यहाँ पे लॉग आउट पे क्लिक करके डायरेक्ट आप यहाँ से लॉग आउट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको फ्यूचर में कभी अपना जो है phone pe को डिलीट करना होगा आपको अकाउंट को, तो आप डिलीट कैसे करेंगे? डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे व्हाट पे क्लिक करना पड़ेगा। व्हाट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अकाउंट रिलेटेड इशू पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको डिलीट my PhonePe account, इस पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आपको मिल जाएगा, how do I delete my PhonePe account, उसके बाद will my transaction history. यहाँ पे ऊपर वाले पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप चाहें तो यहाँ पे पढ़ सकते हैं जो डिटेल्स दिया हुआ है, नहीं तो आप नो पे क्लिक करेंगे। और क्यों डिलीट करना है यहाँ पर आप जो है लिखेंगे कि क्यों डिलीट करना है और उसके बाद सबमिट कर देंगे। तो डिलीट करने का रीज़न आप यहाँ पर लिख सकते हैं। अगर आपके पास कोई रीज़न नहीं है तो यहाँ पर आप लिख देंगे कि मेरे पास पहले से एक phone pe अकाउंट है और यहाँ पे आप सबमिट कर देंगे। आप हिंदी इंग्लिश दोनों में लैंग्वेज में लिख के सबमिट कर देंगे तो आपका जो है 48 घंटे के अंदर जो है आपको एक SMS आएगा phone pe के टीम की तरफ से और आपका अकाउंट जो है वो डिलीट कर दिया जाएगा। तो यहाँ से आप व्हाट पे क्लिक करके जो है इस जगह पे व्हाट पे क्लिक करके डिलीट भी कर सकते हैं अपना phone pe अकाउंट। तो ये मैंने आपका जो है सबसे पहले मैंने आपको यहाँ पे ऊपर जो जितना भी ऑप्शन था यहाँ पे मैंने आपको बता दिया। उसके बाद आप यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ पे देखिए ये QR code scanner यहाँ पे दिया हुआ है, इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आप कोई भी QR code जो है वो स्कैन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं।
जैसे मैं आपको यहाँ पे क्लिक करके दिखा देता हूँ कि कैसे स्कैन करता है ये। तो देखिए जैसे ही आप QR code पे क्लिक करेंगे तो आपका जो कैमरा है जो वो खुल जाएगा और यहाँ पे देखिए आपका अगर QR code रहेगा, जैसे phone pe का मैंने QR code अपना डाउनलोड करने के लिए आपको बताया था, तो वहाँ से आप उस QR code को डाउनलोड अगर करेंगे, अगर कहीं दुकान वगैरह पे चिपकाया हुआ है तो वहाँ पे अगर आप कैमरा लेकर जाएंगे तो ये ऑटो जो है वो स्कैन कर लेगा और पेमेंट करने के लिए आपको दे देगा ऑप्शन।
उसके बाद यहाँ पे जो आप बेल देख रहे हैं इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो कोई भी अगर नोटिफिकेशन वगैरह कुछ रहेगा तो वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। व्हाट के बारे में तो मैंने बता दिया कि यहाँ से आप जो है अपना अकाउंट जो है वो डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे ट्रांसफ़र मनी करके आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, to contact, to bank account, to account और टू सेल्फ। और उसके बाद यहाँ पे बैंक बैलेंस यहाँ पे आपको चेक करने का ऑप्शन मिलता है। चार ऑप्शन आपको सबसे ऊपर पे ही मिल जाता है।
टू कॉन्टैक्ट पे क्लिक करके आप क्या कर सकते हैं, टू कॉन्टैक्ट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से किसी का मोबाइल नंबर के थ्रू भी किसी को पैसा भेज सकते हैं। जैसे आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने भी लोग होंगे, आपका फ़ोन जिसका भी नंबर आपने मोबाइल में सेव करके रखा है, वो लोग अगर अपना phone pe यूज़ करते हैं तो आप उसका मोबाइल नंबर के थ्रू आपके उसके अकाउंट पे डायरेक्ट पैसा जो है वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे सेकंड नंबर पे जो है प्रहलाद नाम से है, यहाँ पे इस पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे फर्स्ट टाइम जो है 200 रुपया मैंने इसे ट्रांसफ़र पेड किया है, ठीक है। अगर मैं इसे पैसा ट्रांसफ़र फिर से करना चाहूँ तो क्या करूँगा, यहाँ पे इंटर अमाउंट पे यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। जैसे मैं 1 रुपया इसे ट्रांसफ़र करके आपको दिखाता हूँ कि कैसे ट्रांसफ़र करते हैं। मैंने यहाँ पे 1 लिख दिया, यहाँ पे आप जितना भी लिखेंगे उतना पैसा उसको ट्रांसफ़र हो जाएगा। यहाँ पे मैंने रुपये 1 लिख दिया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको बैंक अकाउंट चूज़ करने के लिए मिलेगा कि आप किस अकाउंट से उसको भेजना चाहते हैं पैसा, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे मैंने 3 बैंक अकाउंट जो है वो रजिस्टर कर रखा है। तो एक बैंक अकाउंट तो मैंने डिलीट कर दिया था, 2 अभी यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट मेरा IDBI bank select है तो मैं इसे ही रहने देता हूँ। आप चाहें तो SBI से भी पेमेंट कर सकते हैं। जो भी बैंक अकाउंट, जितना भी बैंक अकाउंट आप यहाँ पे ऐड करके रखेंगे तो यहाँ पर आपको चूज़ करने का ऑप्शन मिलेगा कि किस बैंक अकाउंट से आप उसे पैसा भेजना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं IDBI bank ही रहने देता हूँ और कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद जैसे हम सेंड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए पैसा जो है मेरा सेंड हो रहा है। तो चलिए मैं यहाँ पर पासवर्ड डालकर इसे 1 रुपया जो है भेज देता हूँ मोबाइल नंबर के थ्रू। देखिए मैंने यहाँ पर पासवर्ड डाल दिया है। जैसे यहाँ पर मैं टिक करूँगा इस पर तो मेरा देखिए प्रोसेसिंग हो रहा है, प्रोसेस हो रहा है। 1 रुपया जो है पैसा जो है उसको ट्रांसफ़र हो जाएगा। देखिए इससे जो है ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल, उसे जो है 1 रुपया जो है पेड हो चुका है। अब अगर हम यहाँ से बैक जाएंगे और फिर से प्रहलाद पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है वो पैसा दिख जाएगा। देखिए यहाँ पे 1 रुपये जो है पेड हो गया। तो मोबाइल नंबर के थ्रू भी आप जो है पेमेंट कर सकते हैं किसी को भी। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट सर्च मोबाइल नंबर पे सर्च करके भी आप जो है किसी को पेड कर सकते हैं, या फिर ऐड बटन पे क्लिक करके किसी का भी मोबाइल नंबर यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो पहला तो है मोबाइल नंबर के थ्रू यहाँ से आप किसी को पैसा भेज सकते हैं। उसके बाद है टू अकाउंट। टू अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो आप किसी के भी अकाउंट पे डायरेक्ट पैसा यहाँ से ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको यहाँ पे ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद जैसे ही आप ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे कौन सा बैंक अकाउंट है जिसे आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे चूज करेंगे। आप डायरेक्ट यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे कर लेता हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। जैसे मैंने स्टेट लिखा तो यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आ गया। तो यहाँ पर सबसे पहले किस बैंक में आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो चूज करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे अकाउंट नंबर डालेंगे, फिर उसी अकाउंट नंबर को यहाँ पर आप कंफर्म करेंगे, फिर उसका IFSC code डालेंगे और वो अकाउंट जो है कौन ऑपरेट करता है उस अकाउंट होल्डर का नाम यहाँ पर आप डालेंगे।
ये फ़ोन नंबर जो यहाँ पर है ये ऑप्शनल है, ये डालने का आपको ज़रूरत नहीं है। निक नेम भी आपको डालने का ज़रूरत नहीं है। और इतना डालने के बाद यहाँ पे आपको कंफर्म करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे आप कंफर्म करेंगे तो ये बैंक अकाउंट नंबर ऐड हो जाएगा। उसके बाद जितना पैसा आपको उसे भेजना है वो अमाउंट डालकर आप उसे पैसा भेज सकते हैं। तो क्योंकि मेरे पास अभी कोई दूसरा अकाउंट नहीं है इसलिए मैं आपको बैंक अकाउंट से ट्रांसफ़र करके नहीं दिखा पा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए टू सेल्फ है, टू सेल्फ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जितना भी अकाउंट आप अपना जो है ऐड करके रखेंगे, जैसे मेरा 3 बैंक अकाउंट यहाँ पे रजिस्टर्ड है तो मेरा अभी डिफ़ॉल्ट जो है IDBI bank account जो है वो से पैसा मेरा कट रहा है। तो मैं आपको IDBI bank से स्टेट बैंक में जो है पैसा मैं ट्रांसफ़र करके आपको दिखाता हूँ। तो अगर ऐसा हो सकता है आपके पास कि आपके पास जो है IDBI bank में पैसा है तो IDBI bank से आपको SBI bank में अपना पैसा जो है ट्रांसफ़र करना है। तो ट्रांसफ़र अगर करना है तो जैसे देखिए यहाँ पे मैं SBI पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए सेलेक्ट हो गया। कितना अमाउंट आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं ये मैं आपको 1 रुपया यहाँ से भी मैं आपको ट्रांसफ़र करके दिखा देता हूँ। एड अ मैसेज, क्यों ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ टेस्ट। ठीक है, टेस्ट मैंने कर दिया। और यहाँ पर देखिए मेरा IDBI bank जो है यहाँ पे टिक लगा हुआ है, मतलब अभी जो मेरा 1 रुपया जो कटेगा वो मेरा IDBI bank से कटेगा और मेरा SBI के बैंक में जो है वो पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं जो है सेंड पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही हम सेंड पे क्लिक करेंगे फिर मुझे जो है पासवर्ड मांगा जाएगा। देखिए फिर से मुझे पासवर्ड मांग रहा है, चलिए मैं यहाँ पे पासवर्ड डाल लेता हूँ अपना। मैंने यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल दिया है और यहाँ पे टिक पे क्लिक करेंगे तो मेरा जो है IDBI bank से SBI bank में 1 रुपया जो है वो मेरा ट्रांसफ़र हो जाएगा। देखिए ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो चुका है। डन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम बैक चले आएंगे। तो टू सेल्फ पे क्लिक करके आप अपने किसी अकाउंट से दूसरे के अकाउंट पे पैसा जो है अपना ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बैंक बैलेंस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो है जितना भी बैंक आपका यहाँ पे रजिस्टर्ड रहेगा या फिर phone pe का वॉलेट का भी बैलेंस आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। जैसे आप इस बैंक अकाउंट पे क्लिक करेंगे किसी भी बैंक अकाउंट पे तो उसका जो है पैसा जो है जितना भी उसमें बैलेंस होगा वो आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप phone pey वॉलेट पे क्लिक करके phone pey वॉलेट में अगर आप कुछ पैसा है तो उस पर भी आप चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ से आप अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे बैलेंस चेक करके नहीं दिखाऊंगा। तो उसके बाद जो है ये सारा फीचर तो मैंने ऊपर का सारा चीज़ बता दिया हूँ मैं आपको। उसके बाद यहाँ पे फीचर्ड आपको मिल रहा होगा ऑप्शन, यहाँ पे देखिए covid insurance, wallet top up, PhonePe ATM, ये सब जो है आपको यूज़ नहीं करना है, ये सब आप छोड़ दीजिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको व्यू ऑल ऑफर मिल रहा है। व्यू ऑल ऑफर पे क्लिक करके कुछ अगर ऑफर चल रहा है तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं रिकमेंड करूँगा कि ये ऑफर आप मत देखें जब फर्स्ट टाइम आप अगर यूज़ कर रहे हैं तो, क्योंकि यहाँ पे ऑफर तो आपको मिल जाएगा, लेकिन जैसे मैं आपको क्लिक करके दिखाई देता हूँ, अगर आप व्यू ऑल ऑफर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टॉप ऑफर्स करके बहुत सारा ऑफर्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा, गेट एडिशनल कैशबैक वगैरह। लेकिन अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो बहुत सारे टर्म एंड कंडीशन रहता है उस पर, अब वो इंग्लिश में रहता है, वो सारा आपको पढ़ना पड़ेगा। अगर आप सही से नहीं पढ़ पाएंगे उसे तो अगर आप कुछ पेमेंट वगैरह कर देंगे तो उसका ऑफर का लाभ आपको नहीं मिलेगा और आपका पैसा तो जाएगा ही जाएगा।
तो व्यू ऑफर पे क्लिक करके आप अच्छे से अगर पढ़ सकते हैं तो ही आप व्यू ऑफर्स पे क्लिक करके ऑफर का जो है क्लेम करें। उसके बाद व्यू my reward पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जितना भी रिवार्ड आपको मिलेगा वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। जिससे मुझे देखिए कैशबैक मिला है 307 रुपये का और ऑफर यहाँ पे अभी 3 है, 3 कूपन मेरे पास है। तो जो भी ऑफर आपको मिलेगा वो ऑफर यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे ऑफर जो है देख सकते हैं आपको क्या मिला है, रिवॉर्ड आपको क्या मिला है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अभी मेरा जो है 2 रिवॉर्ड यहाँ पे अभी जो है पेंडिंग में है और कुछ रिवॉर्ड जो है मुझे मिला हुआ है। ये देखिए एक्सपायरी इन 2 डेज़ यहाँ पे दिया हुआ है, टैप टू स्क्रैच। तो चलिए मैं इसे स्क्रैच करके देखता हूँ कि इसमें मुझे क्या मिला है। तो कूपन अनलॉक यहाँ पे हो रहा है, चलिए देखते हैं कि इसमें मुझे कुछ मिलता है क्या। तो देखिए अनलॉक कूपन में फ्लैट RS 100 off on celebrity विशेष अगर मैं करता हूँ बाय गिफ्ट तो यहाँ पे 100 रुपये का ऑफ मुझे मिलेगा। तो ये एक कूपन मिला। फिर दूसरा कूपन मैं यहाँ पे देख लेता हूँ कि इस पर मुझे क्या मिलता है, स्क्रैच करके देख लेते हैं। तो मैंने इसे स्क्रैच कर दिया है, आप देखते हैं इसमें मुझे क्या ऑफ़र मिलता है। तो यहाँ पर भी मुझे फ्लैट 450 रुपये का ऑफ मिला है, लेकिन इसका टर्म एंड कंडीशन रहता है, ठीक है। टर्म एंड कंडीशन को आपको देख के ही ये ऑफ़र जो है इसका आप लाभ ले सकते हैं। तो इस तरह से आपको रिवॉर्ड भी यहाँ पे मिलता है। उसके बाद यहाँ पे रेफर एंड अर्न पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने दोस्तों को इनवाइट कर सकते हैं और इनवाइट करके भी आप यहाँ पे पैसे कमा सकते हैं। जिससे कोई भी आप जो है लिंक के थ्रू आप व्हाट्सएप या फेसबुक, ट्विटर किसी भी सोशल मीडिया के जरिए जो है आप अपने फ्रेंड को ये लिंक अगर शेयर करेंगे और वो इंस्टॉल करके फर्स्ट पेमेंट जैसे ही करेगा तो आपको 100 रुपये का जो है रिवॉर्ड मनी जो है वो मिल जाएगा। तो यहाँ से आप अपने दोस्तों को शेयर भी कर सकते हैं लिंक और उससे भी पैसा कमा सकते हैं। अब आइए आते हैं थोड़ा सा नीचे। यहाँ पर देखिए आपको रिचार्ज एंड बिल पेमेंट का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जिससे सबसे फर्स्ट नंबर पे है मोबाइल रिचार्ज। मैं बहुत ज़्यादा रिचार्ज करता हूँ अपने phone pey वॉलेट से। बहुत ही सिंपल सा इंटरफेस है। मोबाइल रिचार्ज पे क्लिक करके आप डायरेक्ट यहाँ से रिचार्ज कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना DTH recharge कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना बिजली बिल पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना पोस्ट पेड रिचार्ज कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना LIC का प्रीमियम भर सकते हैं। यहाँ से आप जो है डोनेट कर सकते हैं, किसी को अगर डोनेशन देना है तो वो आप कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना सिलेंडर बुक कर सकते हैं। यहाँ से अगर अपने गैस पाइप का कनेक्शन लिया है तो उसका भी बिल पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना ब्रॉडबैंड का पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना लैंडलाइन का पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना वाटर का पेमेंट कर सकते हैं अगर आपने वाटर कनेक्शन लिया है तो। यहाँ से आप अपना इंश्योरेंस का प्रीमियम भर सकते हैं और यहाँ से phone pey गिफ्ट कार्ड वगैरह कुछ है तो वो भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ से आपको गिफ्ट कार्ड कुछ मिल जाता है। यहाँ पे अगर आपने कोई सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है तो उसका पेमेंट कर सकते हैं।
यहाँ से आप अपना स्कूल का फीस जो है वो जमा कर सकते हैं। यहाँ से आप जो है अपना फास्टैग रिचार्ज भी कर सकते हैं। अगर आपने लोन लिया है उसका रिपेमेंट जो है आप करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। गूगल पे का पेमेंट भी आप यहाँ पे कर सकते हैं और म्यूनसिपलिटी का टैक्स भी यहाँ पे भर सकते हैं। अगर आपके पास डाटा कार्ड है तो उसका भी यहाँ पे आप जो है पेमेंट कर सकते हैं। तो ये सारा पेमेंट आपको यहाँ पे करने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ तो मैंने सारा कुछ आपको बता दिया। अब चलिए ये होम बटन पे जितना भी कुछ था मैंने सारा चीज़ आपको यहाँ पे बता दिया है। अब चलिए जाते हैं यहाँ पे स्टोर पे। स्टोर पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है सर्च करने का ऑप्शन मिल जाता है, सर्च फॉर स्टोर नेम्स। ये स्टोर क्या होता है? ये स्टोर जो है यहाँ से अगर आप कुछ भी सर्च करेंगे तो आपके नज़दीकी जितना भी स्टोर होगा, जितना भी दुकान होगा, जितना भी मेडिकल होगा, जितना भी खाने पीने का जो दुकान होगा, वो सारा चीज़ यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। फ्यूल वगैरह सब चीज़ आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जैसे आपको अगर इमरजेंसी में कोई मेडिकल देखना है कि आसपास कितना मेडिकल आपका है, तो यहाँ पे आप सिंपली जो है सर्च कर दीजिए मेडिकल। मैं यहाँ पे मेडिकल सर्च कर लेता हूँ, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पे मेडिकल सर्च करेंगे तो आपके आसपास रेंज में जितना भी मेडिकल स्टोरेज होगा, जितना भी मेडिकल स्टोर होगा, वो सारा आपको यहाँ पे दिख जाएगा। जैसे यहाँ पे है सोनी मेडिकल, इस पे अगर हम क्लिक करेंगे तो जैसे ही सोनी मेडिकल पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए सोनी मेडिकल का इमेज आपको यहाँ पे दिख जाएगा। आप यहाँ पे कॉल पे क्लिक करके आप उसे डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं। अगर आप सोनी मेडिकल के पास चले गए हैं, आप उसके दुकान पे हैं, तो आप यहाँ से पे नाउ पे क्लिक करके अगर आप कोई दवाई लेते हैं तो ऑनलाइन phone pe के जरिए पेमेंट भी कर सकते हैं। अगर आपको उसका डायरेक्शन देखना है तो आप यहाँ पे डायरेक्शन का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो आप उसका जो है लोकेशन पे क्लिक करके यहाँ पे उस दुकान का लोकेशन भी देख सकते हैं कि आप जो है यहाँ से सोनी मेडिकल जो है कितना दूरी पे है, आपको सारा रास्ता यहाँ पे जो है दिख जाएगा। जैसे यहाँ पे पैदल पे मैं क्लिक करूँगा तो मुझे वहाँ तक जाने का रास्ता जो है वो मिल जाएगा, क्योंकि ये दुधानी में ही है। तो यहाँ पे आपको जो है उसका रास्ता जो है ये देखिए इस प्रकार से कुछ रास्ता जो है आपको वहाँ तक जाने का मिल जाएगा। तो इस तरह से जो है आप जो है किसी भी स्टोर को जो है वो सर्च करके यहाँ से जो है वहाँ तक जा सकते हैं, उससे कोई भी सामान खरीद सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है स्विच का ऑप्शन। स्विच का ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप मेक माई ट्रिप पे जो है बुक कर सकते हैं अपना टिकट जो है वो डोमिनोज का और या फिर ओला कैब वगैरह, IRCTC में आप रेलवे का टिकट वगैरह बुक कर सकते हैं, रेड बस वगैरह यहाँ से आप जो है बुकिंग कर सकते हैं, टिकट जो है वो कटा सकते हैं। उसके बाद my money का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है। जैसे ही आप my money पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट में आपको देखिए यहाँ पे लिक्विड फंड आपको इन्वेस्ट करने के लिए, सुपर फंड या फिर टैक्स सेविंग फंड, गोल्ड वगैरह। तो यहाँ पे आपको जो है म्यूचुअल फंड वगैरह अगर आप इन्वेस्ट करते हैं, उस पर पैसा लगाते हैं तो लिक्विड फंड पे क्लिक करें, म्यूचुअल फंड वगैरह जो है अगर कुछ भी इन्वेस्ट करते हैं तो यहाँ पे आप इन्वेस्ट अपना पैसा जो है लगा सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए इंश्योरेंस आपका अपना लेने के लिए आपको मिल जा रहा है, कोरोना वायरस वगैरह, इंटरनेशनल ट्रेवल वगैरह अगर आप इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो वो भी आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद मेन जो आपका है वो है पेमेंट मेथड।
पेमेंट मेथड में आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट पे क्लिक करके फर्स्ट टाइम जब आप इसे इंस्टॉल करेंगे phone pe को, तो आपको यहाँ पे अपना ऐड न्यू बैंक अकाउंट पे क्लिक करके यहाँ पे जो है बैंक अकाउंट अपना जो है वो ऐड करना पड़ेगा। मैं यहाँ पे ऑलरेडी जो है यहाँ पे मैंने बैंक अकाउंट ऐड कर रखा है। तो यहीं से आप जो है अपना बैंक अकाउंट को डिलीट भी कर सकते हैं, ऐड भी कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे अपना पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। रीसेट भीम यूपीआई पिन पे क्लिक करके आप अपना भीम यूपीआई का जो है पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। चेक बैलेंस पे क्लिक करके आप अपने बैंक अकाउंट का बैलेंस भी यहाँ से जो है चेक कर सकते हैं। तो फर्स्ट टाइम जब आप phone pe को इंस्टॉल करेंगे तो ऐड न्यू बैंक अकाउंट पे क्लिक करके आपको जो है अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपके पास जो है डेबिट कार्ड आपको रखना पड़ेगा, क्योंकि डेबिट कार्ड का नंबर भी आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, तो वो आप अपने से ऐड कर लीजिएगा। अगर आपको यहाँ पर कोई भी बैंक अकाउंट को डिलीट करना है तो यहाँ पर डिलीट बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अनलिंक पे क्लिक करेंगे तो आपका बैंक अकाउंट जो है वो डिलीट हो जाएगा। जैसे मेरा एक बैंक अकाउंट यहाँ से देखिए डिलीट हो चुका है। तो यहाँ पे डिफॉल्ट मैंने यहाँ पर देखिए IDBI bank यहाँ पे सेलेक्ट करके रखा है, तो मैं IDBI bank से ज़्यादातर पेमेंट करता हूँ। अगर यहाँ पे SBI पे यहाँ पे क्लिक कर दूंगा तो मेरा पेमेंट जो है वो SBI से हो जाएगा। जैसे येस पे क्लिक करूँगा तो जैसे पेमेंट मेरा होगा तो वो SBI bank से मेरा पैसा जो है कटने लगेगा। तो मैं यहाँ पे रहने देता हूँ अपना IDBI bank को। तो यहाँ से आप अपना जो है बैंक अकाउंट यहाँ से ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके आप डेबिट कार्ड पे क्लिक करके आप यहाँ पे अपना डेबिट कार्ड जो है वो ऐड कर सकते हैं। आप अपना डेबिट कार्ड यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। कभी पेमेंट करने का ऑप्शन मिलेगा तो आप डेबिट कार्ड के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपना क्रेडिट कार्ड अगर आपके पास है तो वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं क्रेडिट कार्ड पे क्लिक करके। तो ये तो हो गया पेमेंट मेथड। उसके बाद आपको यहाँ पे वॉलेट मिल जाता है या फिर गिफ्ट वोचर्स। ये वॉलेट क्या होता है ना, ये एक तरह का बटुआ होता है। जैसे आपके पॉकेट में पर्स होता है तो पर्स में आप कुछ पैसा जो है अपने बैंक अकाउंट से निकाल के अपने पर्स में रखते हैं और वो पर्स लेकर आप मार्केट जाते हैं और मार्केट से जो है पर्स से पैसे निकाल के किसी को देते हैं और उससे कुछ सामान खरीदते हैं। तो उसी तरह से ये जो है वॉलेट, ये आपको बटुआ यहाँ पे मिल जाता है। phonepe वॉलेट भी मिलता है, PhonePe gift card, Jio money, free charge, Airtel money, ये सब जो है ना एक वॉलेट है। इसमें आप जो है अपना बैंक अकाउंट से पैसा निकाल के जो है इसमें डाल सकते हैं और इससे जो है पैसा फिर बाद में आप पेमेंट कर सकते हैं किसी भी चीज़ में। तो मैं वॉलेट का जो है यूज़ नहीं करता हूँ, मैं ज़्यादातर जो है अपने बैंक अकाउंट से ही डायरेक्ट पेमेंट कर लेता हूँ। तो ये तो हो गया my money में आपको सारा चीज़ मैंने यहाँ पे बता दिया। उसके बाद यहाँ पे आ जाता है हिस्ट्री। हिस्ट्री पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपने जितना भी पेमेंट किया, जैसे मैंने अभी देखिए 1 रुपये 1 रुपये करके दो बार मैंने एक प्रहलाद को पेमेंट किया और एक बैंक ट्रांसफ़र मैंने किया, तो वो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। जितना भी पेमेंट आप करते हैं phone pe के जरिए वो सारा पेमेंट आपको यहाँ पे दिख जाएगा। देखिए मैंने बहुत सारा पेमेंट जो है phone pe के जरिए जो है किया है, तो वो सारा यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो इस तरह से मैंने पेमेंट जो है phone pe से किया है। तो ये सारा चीज़ जो है मैंने phone pe के बारे में आपको हर एक चीज़ के बारे में मैंने phone pe पे बता दिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत मेहनत लगा है हर एक चीज़ को समझाने में, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए और हाँ, हमेशा मुस्कुराते रहिए।
सब्सक्राइब कीजिए Dot Pratispardha YouTube channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।